नमस्कार मित्रों, मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके सबसे लोकप्रिय चैनल your Kaal Chakra. मित्रों, आदरणीय उत्तरा दीदी के साथ हम नक्षत्रों की सीरीज में आज एक नए नक्षत्र के साथ आए हैं। मैं आशा करता हूँ कि इसमें मिलने वाला ज्ञान आपके ज्ञान को और बेहतर करेगा और इसको अप्लाई करके जब आप देखेंगे आपके बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर स्वयं ही मिल जाएंगे। मैं आप सभी के सहयोग से उनका स्वागत करता हूं। नमस्कार दीदी, आपका स्वागत है।
नमस्कार दीपक जी, नमस्कार। आज जो हम नक्षत्र ले रहे हैं वो हस्त नक्षत्र है, जो कि कन्या राशि में है और 10 डिग्री से लेकर 23 डिग्री 20 मिनट तक इसका स्थान है। कन्या राशि जिसका स्वामी बुध है और चंद्रमा इस नक्षत्र का स्वामी है, हस्त नक्षत्र। तो इसमें अब हम सबसे पहले ये देखेंगे कि शरीर के किन किन अंगों पर इसका अधिकार है। जैसा कि आप लोग सब जानते ही हो कि कन्या राशि हमारे पेट पर अधिकार रखती है, छठी राशि है और छठा भाव वैसे भी हमारे पेट के लिए आता है। तो सबसे पहले आते हैं इस राशि के अंतर्गत जो हमारे अंदरूनी अंग आते हैं वो है बाउल्स, आंतें और अंतःस्रावी ग्रंथियां। हमारी जो बहुत सारी ग्रंथियां हैं शरीर के अंदर, जो अंदर जूस वगैरह पैदा करती हैं वो, क्योंकि बुध यहाँ पर इन्वॉल्व है इसलिए नसों नाड़ियों का वो स्वामी है। और पोषक ग्रंथियां जो होती हैं, पोषक तत्व जो जनरेट करती हैं, वो ग्रंथियां भी हमारी इसी के अंतर्गत आती हैं। तो ये कुछ अंग हैं खास खास इंपॉर्टेंट जो कन्या राशि के हस्त नक्षत्र के अंतर्गत आते हैं। अब हम ये देख लेते हैं कि इसमें रोग कौन कौन से इन्वॉल्व हैं, क्योंकि ये पेट से संबंध जुड़ा हुआ है। एक तो सबसे पहले विटामिन बी की कमी शरीर में, ये अफ्लिक्शन रहता है बुध पर या चंद्रमा पर, किसी पर भी पापग्रस्त होते हैं, विटामिन बी की कमी रहती है, गैस बनती है पेट में, पेट फूलता रहता है बार बार, लूज मोशन हो जाते हैं, पतला पैखाना आता है, कभी कभी दर्द भी होता है, होता रहता है, और बाउल्स में कुछ ना कुछ गड़बड़ी रहती है हमेशा, कोई रुकावट हो जाता है। और चूंकि बुध इसका स्वामी है और बुध की दूसरी राशि जो है वो मिथुन राशि है, तो उसके कारण कभी-कभी बाजुओं में या कंधों में भी दर्द होता है या वो कमजोर हो जाते हैं, सांसें भी छोटी-छोटी आती हैं, पेट में कभी-कभी किसी-किसी को कीड़े भी हो जाते हैं।
और जो ब्लड डिसेंट्री या आंव वाली जो लूज मोशन होती है वो भी कभी-कभी हो जाता है जब पेट बहुत ही ज्यादा गड़बड़ाया जाता है या डायरिया टाइप, और यहाँ तक कि टाइफाइड तक होने के चांसेस रहते हैं। ये बीमारियां प्रमुख रूप से आती हैं इस क्षेत्र के अंतर्गत। जो भी ग्रह इस क्षेत्र के अंदर होता है, हस्त नक्षत्र में, कन्या राशि में, यदि वो हमारे लग्न छठे भाव से जुड़ रहा है या बारहवें भाव से भी जुड़ रहा है तो फिर वो इस तरह की तकलीफें हमें प्रदान। अब आ जाती हैं इससे जुड़ी हुई मानसिक विशेषताएं, क्योंकि यहाँ बुध और चंद्रमा दोनों का प्रभाव है। बुध राशि स्वामी है और चंद्रमा नक्षत्र स्वामी। तो एक तो व्यक्ति जो है वेदों में, पुराणों में, या जो हमारे मतलब पौराणिक जो हमारे ग्रंथ हैं साहित्यिक पुराने, उनमें उसकी रुचि भी रहती है और कई लोग तो वेदों का अध्ययन कर लेते हैं, बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त चूंकि यहाँ बुध भी है तो व्यापारी, व्यापारिक रुचियां रहती हैं। व्यक्ति जो है व्यापार की तरह हर चीज को व्यापार के दृष्टिकोण से सोचता है और उद्यम करता रहता है उसी के अनुसार कि किस तरह से हम ये क्रियाकलाप करें या काम करें। मेहनती भी होता है और एनर्जी लेवल भी उसका अच्छा रहता है, ऊर्जावान, क्योंकि ये दोनों ग्रह जो हैं चंद्रमा और बुध फास्ट मूविंग प्लैनेट्स हैं, बहुत तेजी से चलने वाले हैं। चंद्रमा तो है ही, बुध भी सबसे जो ग्रहों में सबसे तेजी से चलता है, तो इसलिए ये व्यक्ति को बहुत ही जल्दी जल्दी कार्य करने की प्रेरणा देते हैं। और चंद्रमा क्योंकि जल तत्व का की राशि, ये जल तत्व के स्वभाव का है, उसमें जल भी अधिक है, तो व्यक्ति पानी वगैरह कुछ भी पीने का शौकीन रहता है, उसको बार बार पानी पीना ही या कुछ भी लिक्विड लेना उसको अच्छा लगता है। इसके अतिरिक्त एक चीज और आती है, यदि थोड़ा एफ्लिक्शन रहता है तो व्यक्ति छोटी मोटी, मतलब जरूरी नहीं है कि वो बड़ी बड़ी चोरियां करे, लेकिन छोटी छोटी कुछ भी चीज पसंद आई तो उसको उठा लेना, इधर से उधर कर देना, थोड़ी सी उसकी आदत ऐसी रहती है, छुप के थोड़ा सा कोई भी चीज को उठा लेने की, ऐसा लोग अनुभव कर सकते हैं अपना। इसके अतिरिक्त वो अगर एफ्लिक्टेड रहते हैं बहुत ज्यादा तो उनको चोरी और डकैती करने में मजा आता है, या फिर वो डाकू तक बने हुए देखे गए हैं कुछ लोग। इसके अतिरिक्त खेती किसानी करने में भी इनका अच्छा है, अनाज या भूसे का काम भी ये कर, करने की इनकी मनोवृत्तियां रहती हैं कि हम इस टाइप का काम करें। हालांकि ये व्यापारिक में आएगा कि किस तरह के व्यवसाय वो कर सकते हैं, लेकिन ऐसे लोग अब अब हम देख लेते हैं व्यवसाय, इनकी व्यवसायिक अभिरुचियां किस प्रकार की रहती हैं। एक तो ये विक्रेता का काम, कोई भी सामान बेचने का काम बहुत अच्छी तरह कर सकते हैं, सेल्समैन जैसे, और बिजनेस वाणिज्य जो है, कॉमर्शियल जो एक्टिविटीज हैं उनमें काफी इन्वॉल्व रहते हैं।
चंद्रमा चूंकि समुद्र और पानी का भी कारक है, इसलिए समुद्र पर जो भी क्रियाकलाप हो सकते हैं वो भी कर सकते हैं, समुद्र के ऊपर या जहाज में या शिप में जो भी है। फिर संचार साधन से भी जुड़े रह सकते हैं, ये बुध भी इसमें रहता है इन्वॉल्व। और यदि जैसे इवेंट्स वगैरह करनी होती हैं, मेले लगते हैं, व्यापारिक मेले, शिपिंग या फिर ब्रिज बनाना या डैम बनाना, इन सब का कार्य करना, नहरें खोदना, सुरंगें खोदना। इसके अतिरिक्त क्योंकि चंद्र बुध जो है और मंगल मिलके इंक का काम भी करते हैं, स्याही का, किसी भी तरह की स्याही हो सकती है, चाहे वो लिखने की हो, चाहे बॉल पेन की हो, जेल पेन, और प्रेस में जो इंक काम आती है, प्रेस से जुड़े हुए वैसी इंक बनाकर वो अपना कार्यभार, कार्य आगे चला सकते हैं। इसके अतिरिक्त ये यदि इनका गुरु भी इसमें कुछ किसी तरह से इन्वॉल्व रहता है तो ये लोग वकील लॉ भी कर सकते हैं और वकील वकालत भी कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त सैनिटरी इंजीनियरिंग भी संभव है इनके लिए, जिन लेकिन उसमें बुध चंद्रमा के साथ मंगल का भी इन्वॉल्वमेंट होना जरूरी है, मंगल के बिना इंजीनियरिंग नहीं होगी। इसके अतिरिक्त ये आयात निर्यात, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, ये कार्य भी कर सकते हैं। और किसी भी तरह के मैसेंजर, किसी को मैं संदेश इधर से उधर फैलाने का काम, फेंकने का काम ये भी कर सकते हैं। विभिन्न तरह की एजेंसियां लेकर, किसी भी चीज की एजेंसियां, जैसे शुक्र है तो गाड़ियों की ले सकते हैं, हर ग्रह जिस जिस तरह के क्रियाकलाप देता है हमें उसकी एजेंसी, मंगल है तो मशीनरी की ले सकते हैं, ऑटोमोबाइल्स की ले सकते हैं। इसके अतिरिक्त चंद्रमा तो है ही इन्वॉल्व, तो खाने पीने की चीजों की एजेंसी ले सकते हैं। तो ये एजेंसी लेके भी काम कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त ये लोग आर्टिस्ट भी हो सकते हैं, कलाकार आर्टिस्ट भी हो सकते हैं। पंचम भाव जुड़ना उसके लिए आवश्यक रहता है, नहीं तो पेंटिंग वगैरह किसी भी तरह की कलाकृति करना, पेंटिंग करना, ये सब इनको अच्छा भी लगता है और करते भी हैं ये। <clears throat> अगर राहु वगैरह जैसे जुड़ते हैं तो ये लोग पॉलिटिक्स में भी जा सकते हैं, राजनीति में भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, क्योंकि बुध जो है ये इनको वाकपटु बनाता है और चंद्रमा मूव मूवमेंट देता है, तो ये लोग इधर उधर बहुत भागा दौड़ी करके राजनीति में, और बोलना भी आना चाहिए उसको, तो वो बुध उस वो कार्य करता है। इसके अतिरिक्त राजदूत, कई एम्बेसडर्स जो बनते हैं उनके भी ये कॉम्बिनेशन जो है इस कस्ब का, इसका दशम भाव से जुड़ा हुआ होना देखा गया है। इसके अतिरिक्त अगर राजदूत नहीं होते हैं तो कभी-कभी दूतावासों में भी काम कर सकते हैं, एम्बेसीज में भी, देश विदेश की एम्बेसीज में काम कर सकते हैं। और मैसेंजर का तो मैंने आपको बोल ही दिया, इधर से उधर संदेश ले जाना। तो इस तरह से ये कुछ खास व्यवसाय हैं जिनको हम इस कन्या राशि में, इसके चंद्रमा के नक्षत्र में हम देख सकते हैं। हमारा अगला जो नक्षत्र होगा वो होगा चित्रा नक्षत्र, जो मंगल का है। और क्योंकि जैसा कि मैंने पहले भी बताया आपको, मंगल के भी दो भाग हैं, दो चरण उसके कन्या राशि में होते हैं और दो तुला राशि में होते हैं, तो उनको हम अलग-अलग लेंगे और उससे किस तरह का अंतर आता है वो भी हम देखेंगे।
बहुत बढ़िया, हमेशा की तरह एक कंप्लीट वीडियो है, बहुत सटीक, बहुत ही सटीक जानकारी, टू द पॉइंट। और मैं आशा करता हूं कि विद्यार्थी और जिज्ञासु वर्ग के सभी प्रश्नों के उत्तर इसमें मिल गए होंगे। फिर भी आप अपने चार्ट्स पे इनको अप्लाई करिए। आशा करता हूं कि जब आप चार्ट्स पे अप्लाई करेंगे, एक से ज्यादा चार्ट्स पे अप्लाई करेंगे, तो आपको इसकी सटीकता के बारे में ज्ञान हो जाएगा। ये फिर भी बेसिक जानकारी है, क्योंकि ज्योतिष में बहुत सारे विषयों को एक साथ देखा जाता है, तो उसको सिर्फ बेसिक जानकारी के बारे में ही विचार करें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए विषय के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।